एक तानगर एक हरी भरी धर्ती जिसे पर्यावरण ने हर खूपसूर्ती से नवाजा है हर्याली की आश्यर ये चकित कर देने वाली यहां की छटा के बीच बसा है रेगिस्तान के पौधों का बागीचा जिसका नाम है कैक्टस गार्डन कैक्टस आम तोर पर गर्म जलवायो वाले शेत्रों में पनपते हैं इनके काटों के कारण लोग आम तोर पर इनसे दूर ही रहते हैं पर स्टैचू आफ यूनेटी स्थित कैक्टस गार्डन में इन्हें देखने के लिए लोग दूर दूर से आ रहे हैं हाई मैं मुंबई से हूँ और स्पेशली यहां कैक्टस गार्डन मुझे देखना था Seriously, ऐसा कैक्टिस गार्डन आज तक मैंने कभी नहीं देखा लाइफ में और इंडिया का सबसे बेस्ट कैक्टिस गार्डन है यह और स्पेशली मेरे बच्चे स्कूल में उनको भी ए प्रोजेक्स चल रहा है कैक्टिस सा तो दे रियली लवड इट एंजोई इट और इतने कैक्टिस में आज तक लाइफ में कभी नहीं देखा वन शुट कम आज स्टेव एंडिया बच्टिस गार्डन इस बस्ट और इस बस्ट और इस बेस्ट I am Tomit Swamboi from Sweden Just experienced walking around in the cactus garden and in the butterfly garden Very nice place I must say And I am very satisfied with seeing so many things Cactus garden में 1000 से धिक किस्म के cactus के पौधे लगाए गए हैं Cactus के पौधों की देख भाल करने और उन्हें सही वातावरण देने पर पूरा ध्यान दिया जाता है यहां आने वाले परेटकों को सही और पूरी जानकारी देने के लिए Cactus garden में गाइड मौजूद रहते हैं आप जो डेख रहे वो Cactus Garden है पूरा 25 एकर में फैला हुआ है यह जो डॉम बनाए वो थर्मो प्लास्टिक से बना हुआ है यानि कि बार का टेंप्रेशर है उसे पांच डिग्री यहां पे ज्यादा रहता है यह जो डॉम है पूरा वो 836 क्वैक पूट में फैला हुआ है यहां पे 450 जितने Cactus and Succulent Plant है यानि 3 टाइप्स का यहां पे सेक्शन है तो फर्स्ट नमबर का सेक्शन है उसमें Succulent Plant है सेकंड नमबर का सेक्शन है उसमें यानि Cactus है कलम किया हुआ है कैक्टस की विभिन प्रजातियों की एक बेहद विश्त्र श्रिंखरा देखकर यहां आने वाले सैलानी भी आश्चरे चकित रहते हैं मेरा नाम मितुल शाह है मैं पूरबंदर गुजराट से हूँ हम यहां पे दो दिन के लिए आये हैं तो आज यहां पे आये कैक्टस गार्डन पे तो रेर सारी विराइटीज देखने को मिली और लाइक में पहली बार हमने यह सब देखा है वैसे यह सच भी है कि कैक्टस की इतनी प्रजातियां शायद ही कहीं एक साथ हो इसी लिए तो हमारा यह कैक्टस गार्डन काफी अनूठा है कैक्टस के पौधों का सिर्फ सजावती इस्तेमाल ही नहीं किया जाता बलकि चिकित्सा के लिए भी इनका उप्योग होता है इन पौधों की विभिन प्रजातियों के अलग-अलग गुड़ हैं जिनका चिकित्सा के शेत्र में इस्तेमाल किया जाता है कैक्टस के पौधे हमारे लिए प्रकित का वरदान है इनकी एक हजार से जादा प्रजातियों से भरा ये बागीचा स्टैचू आफ यूनिटी के अकरशन को और भी बढ़ा रहा है आईए स्टैचू आफ यूनिटी आईए कैक्टस गार्डन हमें आख का इंतजार है